हेलो एवरीवन, आप लोग की अपनी चैनल Payal cooking में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत ही टेस्टी त्योहारों में बनने वाली मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ, जो आप अगर किसी दुकान पे खरीदोगे तो बहुत महंगी मिलेगी और घर पे दो तीन सामान से बन के बहुत अच्छी तैयार हो जाएँगी। चलिए इसको बना के देखते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने पीसी हुई चीनी ले ली है और चीनी खूब अच्छे से पीसा हुआ, यानी कि दरदरा। उसके बाद नारियल का बुरादा हम डेढ़ कटोरी ले लिए हैं और एक कटोरी milk powder ले लिए हैं। बस इतना ही चीनी लगेगा हमें। चीनी और नारियल का बुरादा और milk powder दो तीन चम्मच दूध लगेंगे, ज़्यादा दूध नहीं लगेंगे। और इसमें दो तीन चम्मच दूध डाल के हम धीरे धीरे इसको गूँथेंगे। एक साथ ज़्यादा दूध नहीं डालें, नहीं तो चीनी जो है ना वो खुद ही मतलब दूध पानी छोड़ती है तो हमारा ये मिक्सर जो है वो गीला पड़ जाएगा। इसीलिए एकदम ध्यान से दूध ही ध्यान से डालना है, बाकी कुछ नहीं। और इसको ऐसे करके एकदम अच्छे से गूँथ लेंगे। देखिए हमारा ऐसे गूँथ ली हूँ, उसके बाद इसको दो पार्ट में हम कर लेंगे, क्योंकि आज हम दो कलर की मिठाई बनाए हैं, आप शुरू में ही देखे हैं और ये बहुत टेस्टी बनी थी। फ्रेंड एक बार आप बना के ट्राई ज़रूर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसमें मैं फूड कलर डाल रही हूँ, ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हो, नहीं भी डाल सकते हैं। नहीं तो केसर का दूध भिगा के डाल सकते हैं, नहीं तो एक कलर का भी बना के आप तैयार कर सकते हैं। और इस पर थोड़ा सा हम नारियल का बुरादा छिड़क के और इसको रोटी की तरह हम रोल कर लेंगे। आप हाथ से भी फैला सकते हो, लेकिन ये डोज जो है तो कड़ा बना है ना, इसलिए हाथ से नहीं तो बेलन से कर लेंगे। और जो साइड में फट रहा है उसे कोई मतलब नहीं है, बस उसको रोल ही करना है। फिर दूसरा भी हम इसी पे रख के धीरे धीरे बेलन की सहायता से इसको फैला लेंगे। मतलब दोनों को बराबर करना है। ऊपर अगर एक्स्ट्रा हो जाए उसको भी चम्मच से दाब के किनारे को थोड़ा चम्मच से सेट कर ले और बस, और कुछ नहीं करना है। और ये सच में बहुत टेस्टी बनी थी और देखने में इतनी सुंदर लगी थी। बस इसको दबा दबा के हमको रोल करना है ताकि अंदर एयर ना रहे और तभी जाके अच्छे से बनेगा। थोड़ा सा उसमें नारियल का बुरादा हम छिड़क लिए हैं, उसके बाद हम रोल कर लेंगे। और इसको ऐसे रोल करके इसी में मतलब करके लपेट के और हम फ्रीज़ में एक दो घंटे के लिए रख दिए थे। उसके बाद ये हमारा सेट होगा। अगर फ्रीज़ में नहीं रखना चाहते तो बाहर ही पंखे की हवा में रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, नहीं कि फ्रीज़ में ही रखेंगे। उसके बाद इसको सिल्वर वर्क से हम सजा लिए हैं। अगर आप ड्राई फ्रूट से सजा रहे हो तो फ्रिज में रखने के पहले ही ड्राई फ्रूट इसमें लगा दें, नहीं तो बाद में इसमें चिपकेगी नहीं। मैं भी लगाना चाह रही थी लेकिन चिपका नहीं। और उसके बाद इसका कटिंग कर लेते हैं और बहुत टेस्टी मिठाई बनी थी। आप एक बार बना के ट्राई ज़रूर करें। मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतनी अच्छी बनेगी, बहुत टेस्टी बना। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
मैं बहुत बार बनाई ऐसे बिना गैस जलाए बर्फ़ी की रेसिपी तो कमेंट आ रहा था कि फिर से एक बार बना के ट्राई करें तो मैं बनाई थी। आप इस होली पे इसको ज़रूर बनाएँ, बहुत टेस्टी बनी थी। मात्र इसको बनाने में पचास रुपये का खर्च लगेगा और बन के तैयार हो जाएगा। देखिए कितनी अच्छी हमारी मिठाई बन के तैयार हुए हैं। और एक बार बना के और कमेंट में ज़रूर बताएँ कैसा बना। और देखिए कितना सॉफ्ट मुँह में घुल जाने वाला बना था। दो तीन सामान से आप घर के बना के तैयार करेंगे। Thank you guys.